यूपी के लखनऊ में गंगा और उसकी सहायक नदियों को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए योगी सरकार एक नया कदम उठाने जा रही है। योगी सरकार अब नदियों की स्वच्छता के लिए बच्चों में जागरूकता अभियान चलाने जा रही है। यह अभियान उन उनतीस जिलों से शुरू किया जाएगा जो गंगा और उसकी सहायक नदियों के किनारे बसे हैं। स्कूलों में प्रार्थना सभा के दौरान गंगा और उसकी सहायक नदियों की स्वच्छता के बारे में जागरूक किया जाएगा। इसके अलावा गंगा क्विज, चित्रकला प्रतियोगिता, गंगा शपथ और गंगा आरती जैसी गतिविधियां भी आयोजित की जाएंगी। उनतीस जिलों की जिला गंगा समितियां प्रत्येक जिले के दस विद्यालयों में जागरूकता गतिविधियों को संचालित कराएंगी। भारत चीन मुद्दे पर Rahul गांधी के बयान पर BJP ने पलटवार किया है। BJP ने देश के सुरक्षा मामलों में नसीहत देते हुए कहा, खुद को रिलॉन्च करने के लिए Rahul गांधी को देश सुरक्षा को लेकर गैर जिम्मेदाराना बयान नहीं देना चाहिए। वहीं इस मौके पर BJP के कई नेताओं ने Rahul की आलोचना भी की। दरअसल Rahul गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के सौ दिन पूरे होने पर जयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें उन्होंने केंद्र सरकार पर चीन मुद्दे को नजरअंदाज करने का आरोप लगाया था। उन्होंने कहा, तवांग मुद्दे को छिपाने की कोशिश की जा रही है, देश की सरकार सोई हुई है और चीन ने युद्ध की तैयारी की है। दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण की स्थिति बरकरार है। हालांकि हवा की गुणवत्ता यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स अब गंभीर श्रेणी में नहीं है। राष्ट्रीय राजधानी में औसतन वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स खराब कैटेगरी में बना हुआ है, जबकि शहर के कई इलाकों का एक्यूआई बेहतर है। केंद्रीय प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के लेटेस्ट आंकड़ों के मुताबिक दिल्ली की वायु गुणवत्ता औसत एक्यूआई दो सौ तेईस रहा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक दिल्ली के तापमान में गिरावट आने के साथ हवा की गुणवत्ता खराब कैटेगरी में रह सकती है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे TNP News के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।